दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे beta Finance के बीटा कॉइन के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 0.099 पर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छे डाउन ट्रेंड, एक अच्छे डिप के अंदर वापस से इस कॉइन की प्राइस हमें देखने को मिल रही है और रिसेंटली एक अच्छा ब्रेकआउट इस कॉइन की प्राइस में हमें देखने को मिला था। वहाँ से अभी तक इसकी प्राइस में थर्टी परसेंट से ज़्यादा का करेक्शन है और एक बहुत अच्छे पोस्ट इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। जो लोग इस कॉइन में क्विक प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं, शॉर्ट टर्म में फोर्टी फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं और प्रीवियसली एंट्री मिस की है, अभी एक अच्छे लेवल पर इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं, उनके लिए बात करेंगे कौन से आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट रहेंगे और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जा सके। Chat access रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 0.0994 पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। ये 15 मिनट का चार्ट ओपन है और कल से अभी तक बात करें तो 4 टू 5 परसेंट का करेक्शन इसकी प्राइस में देखने को मिल रहा है। Beta finance coin DeFi protocol coin है और इस कॉइन में प्रीवियसली भी हमने अच्छे लेवल पर 0.08, 0.09 वाले लेवल पर हर बार जब भी इस कॉइन में अपॉर्चुनिटी रही है, हर बार एंट्री लेकर हमने 30, 40, 20% का क्विक प्रॉफिट इस कॉइन में मंथली जनरेट किया। हर महीने हमने, चाहे वो दिसंबर मंथ हो, जनवरी मंथ हो, चाहे अभी रिसेंट अप्रैल मंथ हो, हमने इस कॉइन में अच्छा खासा प्रॉफिट आपको दिलवाया है। डेली का चार्ट ओपन करते हैं तो ये इसका प्रीवियस डाटा है। रिसेंट की अगर बात करें तो हमने फिफ्थ ऑफ अप्रैल को, यानी कि ऑलमोस्ट वन मंथ है इस कॉइन में एंट्री शेयर की थी, जब ये कॉइन ऑलमोस्ट 0.09 के अराउंड ट्रेड कर रहा था। ये जो डेट है हमने यहाँ पर आपको फिफ्थ ऑफ अप्रैल को शेयर की थी और फिफ्थ ऑफ अप्रैल को ये कॉइन 0.092 के अराउंड ट्रेड कर रहा था। 91 के अराउंड हमने आपको एंट्री शेयर की थी। टारगेट्स हमने बताए थे 0.011 वाला लेवल फर्स्ट टारगेट था, जिसको इसने दो दिन बाद ही ट्राई कर लिया था। सेकंड टारगेट था zero point zero, zero point one two वाला लेवल, जहां पर आपको 60-40 के रेशो में सेल आउट करना था। दोनों टारगेट्स को इसने 4 से 6 दिनों, 8 दिनों के बाद ही ट्राई कर लिया था। जो ब्रेकआउट देखने को मिला था एटीन ऑफ अप्रैल को, यानी कि 10-12 दिनों में इस कॉइन ने उस लेवल को ट्राई कर लिया था। ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव के टारगेट थे। शॉर्ट टर्म में अगर बात करें तो 0.135 वाला टारगेट बताया था। ये कैंडल जो रेड कैंडल आपको डेली के अंदर देखने को मिल रही है, 138 वाला लेवल इस कॉइन ने ट्राई किया था। तो शॉर्ट टर्म वालों का भी टारगेट हिट हुआ था और आपने ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से 20-25% का इस कॉइन के अंदर प्रॉफिट जनरेट किया। शॉर्ट टर्म में 40-45% का प्रॉफिट इस कॉइन के अंदर जनरेट किया। उसके बाद फिर बड़ा करेक्शन देखने को मिला, प्राइस वापस हमें 0.089 तक देखने को मिल गई थी। इसके बाद वापस ये जो वन फोर वाला ब्रेकआउट हुआ था, इससे पहले जब ये कॉइन 0.09 के अराउंड ट्रेड कर रहा था उस टाइम में मैंने इस कॉइन को, को वॉच लिस्ट में डाल रखा था। एंट्री आपको शेयर करने ही वाला था, ये कुछ रीज़न से मैं उस दिन शेयर नहीं कर पाया और नेक्स्ट नेक्स्ट डे अगर देखा तो इस कॉइन में ब्रेकआउट होगा, तो फिर मैंने एंट्री शेयर नहीं की थी, नहीं तो ये वाला जो वन फोर वाला लेवल है ये भी हम ग्रैब कर पाते। फिर अभी अगर बात करें तो अभी मार्केट के अंदर बड़ा करेक्शन है। बीटीसी 28,200 पर ट्रेड कर रहा है। बीटीसी ने अभी two hundred twenty eight thousand वाला एरिया ट्राई किया, तो यहाँ पर अल्ट्स में अच्छी गिरावट है, इस कॉइन में अच्छी गिरावट है और जिस लेवल पर हमें अभी एंट्री देख रहे थे, हम मैं जब शेयर करने वाला था उसी लेवल पर वापस प्राइस आ गई है, तो क्यों ना हम इस कॉइन में अच्छे लेवल पर एंट्री लें। इस एंट्री को हमें मिस नहीं करना है। ये एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन है और इस टाइप के जो ब्रेकआउट्स हैं इस कॉइन में देखने को मिलते हैं रेगुलर बेसिस पर। 10 से 12 दिन, पंद्रह, मतलब एक महीने में आपको एक से दो बार ये कॉइन 20, 30, 40% का ब्रेकआउट इस कॉइन में देखने को मिलता है और 20-30% का प्रॉफिट ये आपको ईजिली महीने में दो बार देकर चला जाता है। तो हर बार जब भी पोस्ट रहती है हम इस कॉइन में एंट्री लेते हैं और अभी भी हम इस कॉइन में एंट्री लेंगे। एंट्री की बात कर लेते हैं, उससे पहले सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की बात करते हैं। 0.09 वाला एक बहुत अच्छा सपोर्ट एरिया इस कॉइन को, जिससे ऊपर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। डेली क्लोजिंग भी इससे ऊपर हमें देखने को मिल रही है और इससे पहले इस कॉइन ने इस लेवल को मेंटेन किया हुआ है। इस कॉइन ने यहाँ पर जो 9 वाला सपोर्ट एरिया है इसको पिछले 2 से 3 महीने से मेंटेन किया हुआ है, इससे इस लेवल को इसने ब्रेक नहीं किया है। तो यहाँ पर भी 9 से नीचे जाने के चांसेस बहुत कम हैं। यहाँ पर स्टेबिलिटी मेंटेन करेगा मैक्सिमम। अभी अगर आज बात करें 0.095 तक प्राइस चली गई थी, मैक्स टू मैक्स आपको 90 तक प्राइस देखने को मिलेगी, उसके लिए भी हम प्रिपेयर रहेंगे। तो एंट्री ऊपर की तरफ अगर रेजिस्टेंस एरिया की बात करें zero point zero, zero point one zero six वाला इसको रेजिस्टेंस एरिया है, तो एंट्री की बात कर लेते हैं 0.099 पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है, यहीं पर आपको एंट्री लेनी है। एंट्री आपको 70% पार्ट से लेनी है। जो भी अमाउंट आप इस कॉइन में लगाना चाहते हैं उसके 70% पार्ट से आपको करंट प्राइस पे यानी कि 0.099 या उससे नीचे भी प्राइस आती है तो आपको एंट्री ले लेना है। 10 पर यानी 10 सेंट पर भी प्राइस रहती है तो आपको एंट्री ले लेना है। सेकंड, अगर और करेक्शन देखने को मिलता है, प्राइस नीचे अपने सपोर्ट एरिया को टेस्ट करता है तो 0.092 वाले लेवल पर आपको सेकंड एंट्री लेनी है, जो रहेगी आपकी 30% पार्ट से। इस टाइप से 70-30 के रेशो में आपको इस कॉइन में एंट्री लेनी है। जो सेकंड लेवल है उसकी बाई लिमिट आपको लगा देनी है ताकि प्राइस वहाँ अगर जाती है तो आपको सेकंड लेवल भी हिट हो जाए। टारगेट्स की बात करते हैं तो जो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री लेंगे यानी कि क्विक प्रॉफिट अर्न करने के पर्सपेक्टिव से एंट्री लेंगे उनके लिए इमीडिएट टारगेट रहेगा 0.12 वाला लेवल, जहां पर आपको अपना 60% पार्ट सेल आउट करना है। सेकंड टारगेट रहेगा 0.13 वाला लेवल, जहां पर आपको बाकी 40% पार्ट सेल आउट करना है। 60-40 के रेशो में आपको वन टू और वन थ्री वाले लेवल पर सेल आउट करना है। ईजीली ये कॉइन आपको वन थ्री वाले लेवल पर ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। बीटीसी में थोड़ा सा ही मूवमेंट होगा, बीटीसी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड वाले एरिया को ट्राई करेगा, थोड़ी सी स्टेबिलिटी रहेगी। अभी देखिए, अभी रिसेंट ब्रेकआउट हुआ है तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ से अगर बात करें तो आपको 15 या 18 मई तक का वेट करना पड़ सकता है, तो उसके लिए आपको प्रिपेयर रहना है, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। नहीं तो आप दो दिन चार दिन का वेट करके फिर औने पौने दाम पर सेल आउट करें, तो ऐसा नहीं करना है। शॉर्ट टर्म वाले टारगेट भी ये इजीली कभी भी ब्रेक कर देगा, हिट कर देगा। ऊपर की तरफ 0.12 वाला, 106 के बाद 12 वाला और 147 वाला रेजिस्टेंस एरिया है। तो सेकंड जो शॉर्ट टर्म वालों की बात करें तो शॉर्ट टर्म में 0.14 वाला लेवल आपके लिए टारगेट रहेगा, जहाँ पर आपको अपना 100% पार्ट सेल आउट करना है। सेल लिमिट आपको लगा देनी है जो भी लेवल्स मैं आपको बता रहा हूँ उन लेवल्स की। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो लॉन्ग टर्म में भी आप इस कॉइन में एंट्री ले सकते हैं, अच्छा लेवल है। यहाँ से अच्छे लेवल्स पर आपको ज़ीरो पॉइंट, यहाँ से अगर बात करें एंड ऑफ 2023 की, तो ये कॉइन आपको 25 से लेके 30 सेंट पर भी ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। बाकी जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर है वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें ताकि आप क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, ओवर ट्रेडिंग को मैनेज कर पाएँ। वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंस एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.